कॉमन समस्या होता है, हम लोग बोलते हैं नर्सिंग बोतल कैरीज। एक तो हुआ नॉर्मल कैरीज जो सर्टेन टूथ में है, अगर खाना फंस रहा है, कुछ हो रहा है तो हो रहा है। जो बच्चे रात को बोतल लेके सोते हैं उनके टूथ में क्या होता है कि नीचे का दांत तो इंटैक्ट होता है, बट जो ऊपर का दांत होता है वो कंप्लीट डैमेज हो जाता है। मतलब आप समझिए कि अगर आप मुंह खोलेगा बच्चा तो उसकी इस ब्लैक ब्लैक टूथ का रूट दिखेगा, दांत दिखता ही नहीं है। जबकि कम एज का बच्चा हो सकता है बच्चा वो दो साल का हो, ढाई साल का हो, ऐसे बच्चे हमारे पास आते हैं और उनका ट्रीटमेंट करना होता है।
जी।
तो ट्रीटमेंट बच्चों में ऐसे ही मुश्किल होता है, और अगर कोई दर्द वाला ट्रीटमेंट है तो बच्चे और डरते हैं। तो हमें ये करना चाहिए कि बच्चे डरे ना, उनको प्रॉपर इलाज दें, सो उसकी ज़रूरत ही ना आए।
जी।
पेरेंट को चाहिए कि उसका प्रोफाइलेक्टिक ध्यान रखें। बच्चों में अगर नर्सिंग बोतल हो रहा है, एक टूथ में भी ब्लैक दिख रहा है, तो अपने डेंटिस्ट के पास जो भी सुपर स्पेशलिस्ट या स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं वहाँ आके दिखाना चाहिए और उसका उसी समय क्योर करना चाहिए।
जी।
तो एक तो हुआ कि शुरुआत में ही बच्चे का हम लोग कर लें। दूसरा प्रॉब्लम होता है बच्चों में कि अगर नस तक चला ही गया मान लीजिए तो क्या करें, पस हो गया, तो जनरली पेरेंट डर जाते हैं या सोचते हैं दांत निकलवा दो, हमें क्या करना है, बाद में दांत आ जाएगा। बट समस्या क्या है कि आपको दांत नहीं निकलवाना है। जो परमानेंट दांत आता है वो फॉलो करता है डेसिडुअस टूथ के रूट को, तो हमें उसको नहीं निकालना है, उल्टे हमें उसको और अच्छे से क्लीन करना है और मेडिसिन दे करके टूथ को तब तक सेव करना है जब तक कि परमानेंट टूथ नहीं आ जाए।
जी।
तीसरा समस्या क्या होगा कि आ, अब अगर हम लोग आगे एज देखें, अभी तक तो मैंने टू इयर्स का बताया, बच्चों में मिक्स डेंटिशन पीरियड शुरू होता है। सिक्स ईयर के बाद बच्चों में टूथ आना शुरू होता है जो परमानेंट टूथ होता है। तो उस समय हम लोग बच्चे को, जिस बच्चे में केरीज का टेंडेंसी ज़्यादा है, उस बच्चों में हम लोग एक फ्लोराइड ट्रीटमेंट करते हैं। फ्लोराइड में एंटी कैरिजेनिक कैरियोजेनिक एक्टिविटी होता है, तो दांतों में केरीज लगने से बचाता है और दांत को सेफ रखता है। तो हम लोग फ्लोराइड ट्रीटमेंट करते हैं। इसका भी डिफरेंट एज है जो mix dentition, after dentition and final dentition के बाद करते हैं।
जी। Doctor Saheb, जैसा कि आपने हमें बता ही दिया कि दूध के दांत निकलवाने से पहले माँ बाप को किन चीज़ों को जान लेना ज़रूरी है, लेकिन एक चीज़ और जो मैं यहाँ जानना चाहूँगी वो ये है कि बच्चों के दांतों में ये सारी दिक्कतें आए ही ना, इसके लिए माँ बाप जो है वो अपने तरी अपनी तरफ से क्या कोशिशें कर सकते हैं, किन बातों का खास ख्याल रख सकते हैं?
देखिए, इसमें हम लोग जो जो प्रोफाइलेक्टिक बताते हैं, जो मैं मैं अपने तरफ से कॉमनली हर पेरेंट को एडवाइस करता हूँ कि जब आप ब्रश करते हैं उसी समय बच्चों को ब्रश कीजिए। तो बच्चा आपको देख के फॉलो करता है, बच्चा आपको देख के समझता है कि ब्रश पापा कर रहे हैं, मम्मी कर रही है, तो मुझे भी करना चाहिए।
दूसरा, बच्चों के लिए स्पेसिफिक पेस्ट आता है। नॉर्मल जो हम बड़े वाले पेस्ट होता है, बड़ों वाले पेस्ट में फ्लोराइड कंटेंट ज़्यादा होता है, बच्चों में डिफरेंट कंटेंट होता है। तो कई सारे ब्रांड हैं जैसे कीडोडेंट, चीरियो, ऐसे करके हर अधिकतर जो डेंटल प्रोडक्ट बनाती है कंपनियां, कॉलगेट जूनियर, ये सारे पेस्ट हैं जो बच्चों को देना चाहिए और उससे बच्चे को टूथब्रश कराना चाहिए। तो पहला तो ये हो गया कि आप अपने साथ टूथब्रश कराइए। दूसरी बात, बच्चों के मुंह में थोड़ा झांक के भी देखिए, अगर कोई ब्लैक पॉइंट दिखता है टूथ में, ब्लैकनेस आता है, तो आप डेंटिस्ट के पास जाइए, कांटेक्ट कीजिए और उनसे ट्रीटमेंट लीजिए।